आस्टेलिया के खिलाफ कुलदीप की हैट ट्रिक भारत के तीसरे बोलर आस्टेलिया के खिलाफ खेले जा रहे दूसरे वन नडे मैंच में चाइना मैं लेग स्पिनर कुलदीप यादवने हैट ट्रिक ले ली है कुलदीप आस्टेलिया इपारी का 33 वा ओवर फेंक रहे थे इसमें उन्होंने लगातार तीन बॉल में तीन विकेट लेकर अपने वन अडे करियर की पहली हैट ट्रिक अपने नाम की कुलदीप यादव बन अडे क्रिकेट में हैट ट्रिक लेने वाले भारत के 30 ये बोलर बन गए हैं कुलदीप से पहले चितन शर्मा और कपिल देव ने यह कारनामा किया था कुलदीप ने 33 वें ओवर की शुरुआत की तो स्टोईनिस ने सिंगल लेकर विकेट कीपर मैथ्यू वेड को स्ट्राइक दी इसके बाद कुलदीप ने वेड को बोल्ट कर दिया वेड दो रन बनाकर पविलियन लोटे वेड के आउट होने के बाद इस्टन एगर क्रीज पर आए कुलदीप ने उन्हें LBW आउट कर दिया अगली गेंद कुलदीप की हैट ट्रिक बॉल थी और अब बैट कमिन्स क्रीज पर मौजूद थे कुलदीप ने यह बॉल अफ स्टम के बाहर फेंग की जिस पर कमिन्स गलती कर गए कुलदीप की यह बॉल कमिन्स के बैट का बाहरी किनारा चूमती हुई विकेट की पर दोनी के गलब में समा गई दोनी मारे खुशी के उचल पड़े और कुलदीप ने भी हवा में चलांग लगा दी दोनों इतने खिलाडी इतने आशभस थे कि उन्होंने अंपायर के निर्ण का इंतजार भी नहीं किया और पूरी टीम इंडिया कुलदीप की इस हैट ट्रिक का जश्रन मनाने लगी अंपायर भी उन्ली खड़ी कर कमिन्स को आउट करार दे चुके थे और टीम इंडिया के साथ ही खिलाडी कुलदीप को इस उपलब्धी के लिए बधाई देने लगे फिलाल आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस पर लाइक का बटन जरूर दबाएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले शुक्रिया झाल